आप सभी का बहुत बहुत स्वगत है आज में आपके लेकर आएं बहुत ही टेस्टी क्रीमी मलाई रोल चाप जिसे हम ब्रेट से बना कर त्यार करेंगे रेसिपी पसंद आए तो लाइक और कमेंड करना ना भूलें तो चलिए से बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैं इंस्टेंट मावा बनाऊंगे तो इसके लिए मैंने लिया है पर वन टेस्पून घी यह घर का सुद्धी है अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप मिल्क चीनी डाल देंगे दो बड़े चममच अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे हलका साह मिक्स कर द कर देना है गैस का फ्लेम में लोही रखना है और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए यह हमारा इंस्टेंट मावा बनकर त्यार हो जाएगा तो यदि आपके पास मावा ना हो तो आप इस तरह से इंस्टेंट मावा बना कर त्यार कर सकते हैं और यदि आपके प तो हमारा इंस्टेट मावा बनकर त्यार हो गया है अब हम कैस का फ्लेम बन कर देंगे तो यहाँ पर मैं केवल मावे की फिलिंग रही हूं आप चाहेकं तो इसमें आप चाहें मावा के साथ बैडराई फूट्स भी एड़ कर सकते हैं… तो यह देखिए इस तरह से हमें रोल बना लेना है सबी रोल हम इसी तरह से बना लेंगे अब रोल हम बनाएंगे ब्रेड का तो यहाँ पर मैंने सैंविच वाली ब्रेड ली है जिसमें अल्रेडी ही जो कॉर्णर होते हैं वो निकले हुए होते हैं अगर आपके पास प्लेन ब्रेड हो जो नॉर्मल ब्रेड आती हैं तो आप उसके कॉर्णर हटा ले और इसे एक बिल्कुल पतली सीट में हमें बना लेना है ब्रेड बहुत ज़्यादा हमें बासी नहीं लेनी है ठोड़ी फ्रेस लेनी तो यह टूटेगी फिर यह देखी हमारी थोड़ी बड़े साइज की ब्रेड है तो हम इसे बीच से थोड़ा कट कर लेंगे अच्छी तरह से हमने इसे बेल दिया है बिना पानी लगाए अब बीच से हम कट कर लेते हैं जिससे हमारे छोटे छोटे एक्वल रोल बने ये देखे इस तरह से सीट तयार है हमारी अब हम इसमें रोल लगा देते हैं तो बहुत ही इंस्टेंड ये मिठाई बनकर त्यार हो जाती है किसी भी फेस्टिवल में आप बना सकते है सभी रोल हम इसी तरह से बना कर त्यार कर लेंगे ये देखे सारे रोल हम इसी तरह से बना लेंगे सभी रोल हमने इसी तरह से बना कर त्यार कर लिए है अब रोल के उपर हम लगाएंगे रबडी क्योंकि हम मलाई रोल चाप बना रहे हैं तो यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम की लगभग मिल्क जिसमें से मैंने 1 फोर्थ कप लिया है अभी और अब हम इसमें डाल देंगे 1 फोर्थ कप की लगभग मिल्क पाउडर अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो आप दूद को ही गाढ़ा गाढ़ा कर ले रिड्यूस कर ले पकाते पकाते उसकी जो मलाई है वह इखटा करते जाए या फिर आप अमूल की फ्रेस क्रीम का इस्तमाल भी करके उसको थोड़ा थिक कर सकते है अभी हमने गैस का फ्लेम बंद रखा हुआ है क्योंकि हमारे जो मिल्क पाउडर वो गुठलियां बन जाएंगे तो अभी हम इसे मिक्स कर देंगे सबी चीज़े अच्छी तरह से मिक्स हो गई है तो आप बाकी का जो हमारा मिल्क है वो भी हम एट कर लेंगे यह मलाईदार मिल्क है आप देख सकते हैं काफी गाड़ी इसमें मलाई है अच्छी तरह से अब हम इसे मिक्स कर दिये हैं अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम आउन कर देंगे इसको मिठास देने के लिए मैं यहाँ पर कंडेंस मिल्क डाल रही हूं वन फोर्थ का आप चाहें तो नॉर्मल पिसीवी चीनी का इस्तमाल या फिर होल चीनी का इस्तमाल भी कर सकते हैं सबी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अगर आपके पास यह सारी चीजे ना हो तो आप एक लीटर दूद लेके उसे अच्छी तरह से गाढ़ा कर ले याने की आधा कर दें और फिर आप उसकी रबडी बना कर त्यार कर सकते हैं अब इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया है तो मैं यहां इसे केसर का फ्लेवर दूँगे तो कुछ धागे में इसमें भी डालूँगे और कुछ हम केसर वाला दूद बनाएंगे जिसे हम उपर से डालेंगे सर्व करते समय इसे हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स होने देत मिल्क पाउडर का इस्तमाल किया था तो इसमें अच्छी तरह से उबाल आने देते हैं कंटिन्यूज चलाते रहें जिससे कि हमारा मिल्क पाउडर नीचे ना लगे तो यह देखिए बहुत ही बढ़ी है इसमें एक उबाल आ चुका है अब इसको गाढ़ा करने के लिए हम आपर ब्रेड का इस्तमाल करेंगे यदि आपको रबडी थोड़ी सी पतली कंसिस्टेंसी की पसंद हो तो आप ब्रेड का इस्तमाल ना करें थोड़े बहुत हम इसमें ड्राय फ्रूट्स भी डाल देते हैं इसे भी मिक्स कर देंगे अब बस हम आपर गयस का फ्लेम बंद क कर लेते हैं गैस का फ्लेम ने बंद कर दिया है अब इसे हलका सा ठंडा कर रहे हैं तो अगर आपको लगे कि हमारी रबडी बहुत थिक हो गई है तो आप इसमें मिल्क आड कर सकते हैं क्योंकि बहुत जादा थिक अगर हम इसमें रबडी डालेंगे ब्रेड रोल के उपर तो हमारी थोड़ी ठंडी होने के बाद थेखो गई थि तो हमने इसमें थोड़ा सा मिल्क आड कर लिया था अभी हम इसके उपर से के-सर वाला मिल्क भी आड करेंगे तो हमारी जो रबडी की कंसिस्टेंसिये वह बहुत भी नॉर्मल हो जाएगी ना भूँत थिक ना भूत थ इसमेर दोद में केसर के कुछ धागे डाल दिये थे मैंने और हलका अचा एक भूद हमने इसके कलर एड किया है को इसके केसर के ढाल देंगे देखने में जिस्से और भी सुन्दा लगे और आप इसे ठंडा-ठंडा सर्व करें फोली हो या फिर कोई भी फेस्टिबल सभी में बहुत पसंद करेंगे सभी उपर से हमने चैरी भी लगा दी है तो लीजे बनकर त्यार हैं मारे बहुत ती टेस्टी ब्रेट के मलाई रोल चाप आप इन्हें घर पर ज़रू ट्राई कीजिगा रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले फ्रेंड वीडियो में थेंक यू थेंक्स वर वाचिंग बेल एकन प्रेस करना ना भूलें